महत्तम समापवर्तक या HCF कैसे निकालते हैं ये तो हमने सीख लिया है, इसके निकालने के बहुत सारे तरीके हैं, पर ये दरअसल काम कैसे करते हैं और इनसे हमें HCF कैसे मिल जाता है और दरअसल HCF क्या होता है ये हम जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए एक उदाहरण लेते हैं। समझो कि मेरे पास दो संख्याएं हैं, वो हैं 12 और 18। तो मुझे 12 और 18 का HCF ज्ञात करना है। तो HCF ज्ञात करने के हमने बहुत सारे तरीके सीखे हैं, उसमें से एक तरीका यह है कि 12 का अभाज्य गुणनखंडन हम कर दें। तो यहाँ पर ये मैं ले लेता हूँ, हमारे पास है 12 और इसका अभाज्य गुणनखंडन हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये होता है दो गुणा छः, तो यहाँ आ जाएगा छः, और जो छः होता है वो होता है दो गुणा तीन, तो यहाँ आ जाएगा दो और यहाँ आ जाएगा तीन। तो 12 का अभाज्य गुणनखंडन हो चुका है दो, दो और तीन में। तो यानी कि जो 12 है वो हुआ दो गुणा दो गुणा तीन। अब इसी तरह से हम 18 का भी अभाज्य गुणनखंडन कर लेते हैं। तो हमारे पास है यहाँ पर 18 और 18 होता है दो गुणा नौ और 9 हो जाएगा तीन गुणा तीन। तो 18 का अभाज्य गुणनखंडन हमने कर लिया दो, तीन और तीन में। तो 18 हम लिख सकते हैं कि ये बराबर है दो गुणा तीन गुणा तीन। अब तुम याद करो कि इसके आगे हम क्या करते थे और हमें HCF कैसे मिल जाता था। तो इसकी जरा अच्छे से कल्पना करने के लिए यहां पर मैं चित्र के रूप में इन्हें दर्शाता हूं। तो 12 के जो अभाज्य गुणनखंड हैं उन्हें मैं इस तरह से इस वृत्त में दर्शाता हूं, वो है दो, दो और तीन। और इसी तरह से 18 के भी अभाज्य गुणनखंड मैं यहां दर्शाता हूं वृत्त में दो, तीन और तीन। अब हम यहां निकालना चाहते हैं HCF यानी कि महत्तम समापवर्तक, यानी कि सबसे बड़ा सार्व गुणनखंड। तो सबसे पहले तो हम यहां जानना चाहते हैं कि इन दोनों समुच्चय में कौन-कौन से गुणनखंड हैं जो समान हैं। तो उसके लिए मैं एक काम करता हूं, मैं इसे जरा दोबारा से यहां बना लेता हूं, अलग से ले लेता हूं, और इसे भी मैं यहां अलग से ले लेता हूं। और अब अगर इन दोनों को मैं मिला के देखना चाहूं कि कौन से गुणनखंड समान हैं, तो तुम देख रहे हो यहां पर ये दो और तीन इन दोनों ही समुच्चय में समान हैं। तो ये दो और तीन हो गए समान गुणनखंड। तो यहां पर ये दो और ये तीन ये समान गुणनखंड है, लेकिन हम जानना चाहते हैं कि सबसे बड़ा समान गुणनखंड कौन सा है। तो अब अगर तुम ध्यान दो कि दो और तीन अगर दोनों ही 12 और 18 के ऐसे गुणनखंड हैं जो दोनों में ही समान हैं, यानी कि 2 और 3 दोनों ही 12 और 18 दोनों को ही विभाजित करते हैं। तो अगर मैं इन दोनों गुणनखंडों को गुणा कर दूं, 2 गुणा 3 ये हो जाएगा 6, तो 6 भी तो 12 और 18 दोनों को ही विभाजित करेगा, यानी कि 6 होगा 12 और 18 का सबसे बड़ा गुणनखंड, यानी कि ये होगा महत्तम समापवर्तक यानी कि HCF। तो हमने यहां पर ये HCF जो है ये कैसे निकाला? हमने यहां पर देखा कि दोनों ही संख्याओं में कौन से गुणनखंड हैं जो समान हैं, वो आए हमें 2 और 3, और फिर हमने उन दोनों को गुणा कर दिया, तो 2 गुणा 3 हमें मिल गया 6। तो 6 हुआ 12 और 18 का HCF। आइए एक और उदाहरण लेते हैं। तो मैं यहां तुम्हें दो संख्याएं देता हूं, वो है 120 और 84। तो क्यों ना इस वीडियो को तुम यहां रोककर इसे खुद से हल करने की कोशिश करो और फिर वापस आओ। तो उम्मीद करता हूं कि इसे तुमने हल कर लिया होगा। तो यहां पर मैं जल्दी से 120 के अभाज्य गुणनखंडों का समुच्चय बना लेता हूं। तो 120 के अभाज्य गुणनखंड हैं 2, 2, 2, 3 और 5, यानी कि 120 होता है 2 है यहां पर 3 बार, यानी कि ये हो जाएगा 2 की घात 3 गुणा यहां पर है 3 गुणा है हमारे पास 5। और इसी तरह से 84 के अभाज्य गुणनखंडों का समुच्चय होगा ये, जो होंगे 2, 2, 3 और 7, यानी कि 84 है यहां पर 2 है 2 बार, तो 2 की घात 2 गुणा 3 गुणा 7। अब यहां पर हमें देखना है कि कौन-कौन से अभाज्य गुणनखंड दोनों में समान हैं। तो यहां पर मैं इस समुच्चय को दोहरा लेता हूं यहां पर, और उसी तरह से इस समुच्चय को भी मैं यहां दोहरा लेता हूं। और अब देखते हैं कि कौन-कौन सी संख्या यहां पर समान है। तो यहां पर देखो तो 2, 2, 3 ये ऐसे गुणनखंड हैं, ऐसे अभाज्य गुणनखंड हैं जो दोनों ही समुच्चय में समान हैं, यानी कि 120 और 84 के जो समान गुणनखंड हैं वो हैं 2, 2 और 3। पर हमें जानना है सबसे बड़ा समान गुणनखंड। तो जैसा कि हमने बात की थी कि अगर 2, 2 और 3 120 और 84 को विभाजित करते हैं या उसके गुणनखंड हैं, तो 2 गुणा 2 गुणा 3 भी इन दोनों को विभाजित करेंगे या उनके गुणनखंड होंगे, और वो हो जाएगा इन दोनों का सबसे बड़ा समान गुणनखंड, यानी कि महत्तम समापवर्तक। तो यहां पर HCF हुआ 2 गुणा 2 गुणा 3। तो 120 और 84 का जो HCF है वो हमें मिल रहा है यहां पर 2 गुणा 2 गुणा 3, यानी कि ये है 2 की घात 2 गुणा 3, और ये हो जाएगा 2 की घात 2 यानी कि 4, 4 गुणा 3 ये हो जाएंगे 12। तो 120 और 84 का जो HCF है वो है 12।
और यहाँ पर अगर तुम देखो तो यहाँ पर दो की घात तीन है, यहाँ पर दो की घात दो है, तो जो समान है वो है दो की घात दो और है समान यहाँ पर तीन। तो यही हुआ हमारा HCF। तो ये HCF निकालने के कई अलग-अलग तरीके हैं। किसी कक्षा में हमने HCF निकालने का एक और तरीका सीखा था जहां पर हम कुछ ऐसे करते थे, मैं ये बना लेता हूं। तो यहां पर हम ये दोनों संख्याएं लेते थे और उन्हें हम विभाजित करते जाते थे अभाज्य संख्याओं से। तो दो से विभाजित किया तो यहाँ पर 120 हो गया 60, चौरासी हो गया 42, फिर दो से विभाजित करने पर 60 हो गया 30 और 42 हो गया 21, फिर तीन से विभाजित करने पर 30 हो गया 10 और 21 हो गया 7। और अब आगे 10 और 7 को विभाजित करने वाला कोई समान संख्या हमारे पास नहीं है एक के अलावा, तो हम यहाँ रुक जाते हैं। तो ये हो गए हमारे समान गुणनखंड दो, दो और तीन। इनको गुणा करके हम निकाल लेते हैं HCF। तो वो है दो गुणा दो यानी कि चार गुणा तीन यानी कि बारह। तो उम्मीद करता हूं आपको HCF की अच्छी खासी जानकारी मिल गई होगी।